फ्रेंड्स नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह। दोस्तों आज की वीडियो हर उस बिगनर के लिए है जो नया नया सूट बनाना सीख रहा है। एक्चुअली दोस्तों होता क्या है, जब भी कोई बिगनर सूट बनाना सीखता है तो उसे जो प्रॉब्लम आती है वो आती है घेरे या फिर चाक को फोल्ड करने में। उसमें काफ़ी उससे झोल पड़ जाते हैं या फिर चाक या घेरा इक्वल नहीं मुड़ पाता। तो दोस्तों आज की video में मैं आपको दो तरीके bataunga chak और घेरे को फोल्ड करने का। एक तरीका तो होगा जिसमें आप सिलाई लगा के चाक घेरे को फोल्ड कर सकते हो, और एक होता है जिसमें आप कच्ची सिलाई लगा के उसको चाक और घेरे को फोल्ड कर सकते हो, और वो कच्ची सिलाई में बाद में तुरपाई हो जाती है। तो दोस्तों ये दोनों तरीके आपको आज की video में bataunga. तो शुरू करते हैं आज की video और सीखते हैं कुछ नया। तो दोस्तों आपको दिख रहे होंगे ये दो सूट, एक सूट ये वाला है और एक सूट ये वाला है। अब दोस्तों दोनों ही सूटों में अलग-अलग तरह से हम घेर फोल्ड करेंगे। जैसा कि आपको दिख रहा होगा ये जो सूट है ये बिल्कुल इसका स्ट्रेट घेर है, और स्ट्रेट वाला जो इसका घेर है दोस्तों ये हिप्स के अकॉर्डिंग बिल्कुल सीधा का सीधा इसका घेर फोल्ड होगा। और इस सूट के अंदर दोस्तों मैं जो डालूंगा वो डालूंगा मैं कच्ची सिलाई, यानी कि इसको बनाना है हमें तुरपाई वाला। अब दोस्तों आपको दिखा रहा हूँ मैं दूसरा सूट ये वाला। हालांकि दोनों ही रफली सूट हैं, मेरे किसी कस्टमर के नहीं है, केवल रफ कपड़े पर मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ किस हिसाब से आपको घेर फोल्ड करना है। दोस्तों इसमें तो हम करेंगे तुरपाई वाला, और इस वाले सूट को जो आपको दिख रहा होगा देखें, इसमें दोस्तों क्या है कि जनरली अगर आप सिलाई वाला सूट बना रहे हो तो बिल्कुल वो भी सीधा ही कटता है, उसमें आप सिलाई लगा सकते हो, जिसको हम कुर्ती स्टाइल बोलते हैं। लेकिन दोस्तों कई बार आपके पास कुछ ऐसे भी कस्टमर्स आ जाते हैं जो कहते हैं भैया थोड़ा सा घेर बड़ा चाहिए। तो जब आप थोड़ा सा घेर को बड़ा कर देते हो तो उसको बोला जाता है ए लाइन शेप। तो दोस्तों इसकी हल्की सी शेप जो मैंने दी है ए लाइन मैंने दी है। लेकिन दोस्तों जब ए लाइन वाला जो इस तरह से आप सूट का घेर फोल्ड करते हो तो उसमें एक्चुअली क्या है कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है जब उसको फोल्ड करते हो तो इस तरह से थोड़ा सा इसमें आपको फोल्ड करने में दिक्कत भी आती है। तो दोस्तों वही चीज़ आपको मैं आज की video में bataunga. इस तरह के सूट को तो आप आसानी से फोल्ड कर ही सकते हो। तो पहले मैं आपको ये वाला सूट के बारे में bataunga किस हिसाब से आपको घेर को फोल्ड करना है, किस हिसाब से चाक फोल्ड करना है, ताकि आपका चाक और घेर बिल्कुल इक्वली फोल्ड हो जाए, उसमें बिल्कुल भी झोल ना आए। तो दोस्तों पहले आइए इस सूट पर आते हैं। तो फ्रेंड्स जब भी आपने घेर को फोल्ड करना है तो सबसे पहले देखिए आप जब साइड की सिलाई लगा लेते हो, इसमें ऑलरेडी मैंने साइड की सिलाई लगा ली है। अब हमें पता है कि इस जगह से ये देखिए जो हिप्स वाली जगह है इसका जो मार्जिन है इतना है, तो ये जो मार्जिन है आपको इस हिसाब से यहाँ से नाप ले कितना है। ये ये टोटल दोस्तों सवा इंच के करीब है, तो आपको सवा इंच के करीब ही इस जगह से एक निशान लगा लेना है, ये देखें। और इसी तरीके से सवा इंच आपको इधर निशान लगा लेना है। अब आप इन निशानों को इस तरीके से आपस में सीधा करके मिला लें। दोस्तों ये निशान लगाने से पहले जब आप ये साइड की सिलाई लगा लेते हो तो एक बिछाने, जब आप इसको बिछाते हो तो उससे पहले आप उसकी देख लेंगे छोटा बड़ा तो नहीं है। अगर ये छोटा बड़ा हो तो उसकी आप पहले कटिंग कर लें। तो दोस्तों इस तरह से निशान लगाने के बाद आपको करना क्या है, इस जगह कट लगा लेना है। ये देखें, एक कट इधर लगा लिया, इस निशान पर एक कट आपको इधर लगा लेना है। इससे आपको ये रहेगा कि ये जो हमें जो इस कट के अकॉर्डिंग ही इसको फोल्ड करना है। तो फोल्ड करते समय आपका जो ये जो घेर है बिल्कुल बराबर मुड़ेगा। घेर को बराबर मोड़ना कैसे दोस्तों, ये देखें, सबसे पहले आपको ये जो कट है इस कट को ऐसे पकड़ना है और ये देखिए ये बिल्कुल सीधा यहाँ तक आ रहा है, आपको दिख रहा होगा। अगर आप बिगिनर हो तो ध्यान से देखें इस चीज़ को। इस तरह से थोड़ा सा नाखून से आप इसको प्रेस कर लें, ये देखें। अब दोस्तों हमें पता है कि इसको इतना ही फोल्ड करना है, तो इसके बाद इसको इतना पकड़ें और अंदर की तरफ इसको आधा इंच दबाते हुए यहाँ पर आपको कच्ची सिलाई लगानी है। दोस्तों ये सारा का सारा जो प्रोसीजर है मैं आपको मशीन पे समझाऊंगा और जब इसको मैं फोल्ड करके दिखाऊंगा तो बिल्कुल आपका जो घेर है एकदम बराबर आएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए जो मैंने नीचे कट लगाया था इस कट से इसको मैं फोल्ड कर रहा हूँ और इधर इधर आप देख सकते हो ये है इसका हिप वाला पार्ट। ये पूरा का पूरा इस तरह से मैंने इसको ऑलरेडी प्रेस कर लिया था हल्का सा नाखून से। तो आपको इस तरीके से यहाँ से पकड़ते हुए लगभग आधा इंच का मार्जिन देना है और इस मार्जिन को बिल्कुल इक्वल ही रखना है। देखें, और यहाँ पे लगानी है आपको कच्ची सिलाई। इस जगह पहुँचने के बाद आपको मशीन के बूट को उठाना है और इसको इस तरह से घुमा लेना है और फिर इसी तरीके से दोस्तों आपको आधा इंच का मार्जिन अंदर देते हुए ये देखिए सिलाई को इस तरह घुमा लेना है। अब फ्रेंड्स वही फार्मूला आपको इधर यूज़ करना है। ये देखिए ये कट आपको दिख रहा होगा, इस कट तक ही आपको इसको फोल्ड करना है और इसको थोड़ा सा इस तरह से प्रेस कर लोगे ना आप तो ये थोड़ी सी क्रीज बन जाएगी और आपको पता रहेगा हमें इतना ही फोल्ड करना है। अब दोस्तों इस मार्जिन को इतना ही फोल्ड करें अंदर की तरफ ताकि हमारी ये जो इक्वलिटी है बिल्कुल बराबर है। इस तरफ का चाक और इस तरफ का चाक आपका दोनों तरफ से बराबर ही होना चाहिए। इसको इस हिसाब से फोल्ड करना है आपको। इस कट का विशेष तौर पर ध्यान रखें आप, इसको पहले ही लगा लेना है आपको ताकि आपका जो चाक है बिल्कुल बराबर फोल्ड हो जाए। तो दोस्तों जिस तरीके से इसको मैंने फोल्ड करा है सेम उसी तरीके से आपको दूसरे वाले चाक को भी फोल्ड कर लेना है। तो दोस्तों ये देखिए इसके जो चाक हैं दोनों तरफ से मैंने फोल्ड कर लिए हैं, कच्ची सिलाई लगा ली और दोनों तरफ से बिल्कुल बराबर हैं। तो दोस्तों चाक फोल्ड करने के बाद अब आपको फोल्ड करना है नीचे से घेर। घेर को फोल्ड करने से पहले भी आप जिस तरह से साइड से आपने इसकी थोड़ी बहुत अगर छोटा बड़ा था कटिंग कर लें और इसी तरह से आप इसको भी देख लें कहीं छोटा बड़ा तो नहीं है। अगर थोड़ा छोटा बड़ा है तो पहले आप इसको बिल्कुल सीधा कर लें, जैसे कि थोड़ा सा मेरे को लग रहा है कि छोटा बड़ा है। और दोस्तों कई बार हो ही जाता है कटिंग में, क्योंकि कपड़ा क्या एकदम स्थिर नहीं रह पाता, हल्का बहुत का सिरक जाता है, तो इसको पहले आप बराबर कर लें।
तो दोस्तों अब ये बिल्कुल बराबर हो चुका है। इसके बाद अब आपको जितना भी आप नीचे कपड़ा लेते हो एक्स्ट्रा फोल्ड करने के लिए, जनरली दोस्तों दो इंच या ढाई इंच ही लिया जाता है, तो आपको पता है कि आधा इंच इधर फोल्ड हो जाएगा। तो इसके अलावा इसको मैं इतना फोल्ड कर लेता हूँ दो इंच। तो इस तरह से दोस्तों टोटल जो मैंने निशान लगाया ढाई इंच पर निशान लगाया है। इसी तरीके से ढाई इंच पर निशान आपको इधर लगा लेना है। ये नीचे से आपको मार्जिन लेके पहले ही चलना होता है, क्योंकि जब आप कटिंग करते हो तो आपको पता होता है, अगर आप तुरपाई वाला बना रहे हो तो लगभग ढाई से तीन इंच नीचे आप एक्स्ट्रा रखें, और अगर सिलाई वाला बना रहे हो तो लगभग डेढ़ इंच के करीब आपको नीचे एक्स्ट्रा रख के चलना होता है। तो इस तरीके से दोस्तों दोनों तरफ बराबर निशान लगा लें। इस निशान से आपको कंफर्म रहेगा कि इस जगह पर ही हमें फोल्ड करना है। तो इसको आसान है बिल्कुल फोल्ड करना। ये देखिए इस निशान को पकड़ा और, और इस निशान को पकड़ा, इस तरह से थोड़ा सा नाखून से प्रेस कर लें। और देखिए ये जो निशान है इस निशान पर आपको इतना इसको फोल्ड करना है। नीचे का जो घेरा होता है थोड़ा सा चौड़ा ही फोल्ड होता है इस तरीके से, और यहाँ पर आसानी से आप कच्ची सिलाई लगा सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से जब आप कच्ची सिलाई लगा लोगे तो एक तरफ से तो फोल्ड हो जाएगा। और इसी तरीके से दोस्तों जो नीचे वाला पार्ट है ना ये आपका, इसको आपने निशान तो ऑलरेडी लगा ही लिया है, इस निशान को इस तरह से पकड़ें और यहाँ पर कच्ची सिलाई लगा लें। दोस्तों ये कच्ची सिलाई लगा के आपको मैं दिखा देता हूँ, फिर आपको पता लग जाएगा कि किस तरीके से मैंने इसको घेरे को आसानी से फोल्ड करके आपको दिखा दूंगा। बिल्कुल ये एक एक चीज़ इसकी बराबर आएगी। तो दोस्तों ये देखिए इसका जो घेर है वो मैंने फोल्ड कर लिया है और आप इसको देख सकते हो हर जगह से बिल्कुल ये बराबर है, कहीं से कोई छोटा बड़ा इसके अंदर नहीं आ रहा। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए एक चीज़ मैं और बता देता हूँ कि जब आप इस घेर को फोल्ड करते हो नीचे वाले को, तो कई बार क्या होता है जो बिगिनर्स होते हैं जब इसको फोल्ड करते हैं तो अक्सर कई बार क्या है यहाँ पर थोड़ा सा ये कपड़ा बाहर की तरफ निकल जाता है, तो उसके लिए आपको संकोच नहीं करना, आप चाहो तो छोटी मोटी इस जगह चुनट भी डाल सकते हो। लेकिन जब आप तीन चार या और भी इससे ज़्यादा पाँच सात बार इस घेरे को फोल्ड कर लोगे, यानी कई सूट बना लोगे, तो ये जो चुनट का जो प्रोसीजर है वो सारा ख़त्म हो जाएगा, यानी कि आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा, तो फिर आपकी एक भी चुनट नहीं आएगी। शुरू शुरू में आपको दिक्कत आए तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं, आप छोटी मोटी इधर चुनट डाल सकते हो ताकि आपका जो घेर बिल्कुल बराबर हो जाए। तो दोस्तों ये तो था तुरपाई वाला, अगर आप घेर फोल्ड कर रहे हो उसको कैसे फोल्ड करना है। अब मैं आपको bataunga अगर आप सिलाई वाला बना रहे हो घेर या चाक तो उसको किस तरह से आपको फोल्ड करना है। तो दोस्तों ये बनाने जा रहा हूँ मैं सिलाई वाला सूट। प्रोसीजर वही है, बस थोड़ा सा चेंजेस क्या करना है आपको। इस जगह जो मार्जिन रखते हैं ना हम तुरपाई वाले सूट में, वो रखते हैं हम सवा से डेढ़ इंच के बीच। लेकिन दोस्तों अब जब आप सिलाई वाला बना रहे हो तो उसमें आपको थोड़ा सा मार्जिन कम लेना होता है, क्योंकि सिलाई के लिए मार्जिन हम थोड़ा सा कम ही लेते हैं। तो करना क्या दोस्तों, जैसे ये जो निशान है ये देखिए, ये लगभग पौना इंच के करीब निशान है, तो पौना इंच के करीब आप यहाँ पर निशान लगा लें इसी तरीके से, और सेम इधर लगा लें। अब फ्रेंड्स इस निशान के अकॉर्डिंग ही आपको इसको फोल्ड करना है। इसी तरह से कट लगा लें हल्के हल्के से।
बस प्रोसीजर वही है, आपको इसको यहाँ से पकड़ना है। ये देखिए जितना इधर आ रहा है वो उतना ही इधर। हालांकि ये जो कपड़ा है थोड़ा तिरछा है क्योंकि इसको मैंने ए लाइन में काटा है, अगर बिल्कुल सीधा होता तो ये बिल्कुल ऐसे सीधा आ जाता। लेकिन दोस्तों इसको मैं फोल्ड करना बता रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए अगर थोड़ा सा घेर बड़ा है तो किस तरह से उसको फोल्ड करना है। तो ये देखिए ये जो कपड़ा इस तरह से थोड़ा सा नीचे की तरफ बढ़ रहा है, बढ़ने का कारण यही है क्योंकि ए लाइन है। इसको ज़रा सा फोल्ड करना है, बिल्कुल कम फोल्ड करना है आपको इस तरीके से, और इतना बस। ये देखिए कट, आप ये देखिए मार्जिन कितना आ रहा है टोटल, इतने ही मार्जिन पे इसको टोटल यहाँ से फोल्ड करना है। ये मैं आपको bataunga मशीन पर। तो दोस्तों देखिए कितना इसको मैं फोल्ड कर रहा हूँ। ये आपको दिख रहा होगा हिप वाला कट जहाँ पे मैंने लगाया था, जितना मार्जिन मैंने यहाँ पे लिया था उतना ही मार्जिन मैंने नीचे लेकर वहाँ पे कट लगा लिया है ऑलरेडी। और उसको फोल्ड करना है सिर्फ इतना सा। वैसे दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि इतना ही फोल्ड करना है, कुछ ऐसे भी कस्टमर्स होते हैं जिनको ये घेर भी अच्छा लगता है ज़्यादा चौड़ा, तो आप इसमें ज़्यादा मार्जिन भी ले सकते हो, लेकिन जो अच्छा लुक आता है वो इतना फोल्ड करने पर इसमें आता है। तो आपको बस ये देखिए ध्यान से कितना कम मैंने फोल्ड किया इसको, इतना अंदर, और इसको इस तरह से सिलाई लगानी है। बिल्कुल कम फोल्ड करना है, सिर्फ आधा इंच, बाकी ये चीज़ बिल्कुल आपके बराबर हो, इस चीज़ का ध्यान रखें। इसके बाद आप जब इस जगह पर आ जाते हो, ये देखें, थोड़ा सा चाहो तो नाखून से प्रेस कर सकते हो। इस जगह पहुंचने के बाद दोस्तों आपको दिखाता हूं मैं लुक, बिल्कुल ये बराबर मैंने फोल्ड कर लिया है। अब इस जगह से इसको इस तरीके से घुमा लेना है आपको, और जितना फोल्ड दूसरी तरफ करा है आपको उतनी ही इसकी चौड़ाई रखते हुए यहाँ से एक सिलाई लगानी है, और इसको फोल्ड करते हुए इसको नीचे तक आपको लेके जाना है। कोशिश यही करें दोस्तों कपड़े को बिल्कुल ना खींचें, क्योंकि कपड़े को खींचने पे क्या फिर झोल पड़ जाता है। इसको बिल्कुल ढीला हाथ से आपको रखना है। ये देखिए मैंने काफ़ी इसको ऊपर वाले कपड़े को लूज छोड़ रखा है। दोस्तों सारी जो कलाकारी है वो होती है हाथों की, और ये जो कलाकारी आपके पास तभी आएगी जब आप लगातार काम करोगे तो ही आपके पास एक्सपीरियंस आ जाएगा। पहली बार में तो शायद आपसे भी इस तरह से ना फोल्ड हो, लेकिन जब आप बार बार कोशिश करोगे तो आपके हाथ में अपने आप ऑटोमेटिकली फिनिशिंग आ जाएगी। ये देखिए दोस्तों इसमें हल्का सा आपको निशान शायद नहीं दिख रहा होगा, बट मुझे पता है इसको इस जगह से ही फोल्ड करना है। ये देखें थोड़ा सा नाखून से प्रेस कर लिया मैंने। अब फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई दोनों तरफ मैंने लगा ली है। जनरली जो रेडीमेड सूट होते हैं उनमें सिंगल सिलाई आती है, आप चाहो तो उसमें अच्छा लुक देने के लिए एक किनारे पर भी सिलाई लगा सकते हो। इसी सिलाई को यहीं से आपको वापस घुमा लेना है और ये सिलाई लगाएं बिल्कुल किनारे पर।
तो दोस्तों ये देखिए इस तरीके से ये फुल फिनिशिंग के साथ इसको मैंने कर लिया है, बिल्कुल इक्वल फोल्ड। ये थोड़ा बहुत जो झोल है ये जब हम प्रेस करेंगे उसके द्वारा ये निकल जाएगा। तो दोस्तों जिस तरीके से इसको मैंने फोल्ड किया है इसी तरीके से आपको दूसरा चाक फोल्ड कर लेना है। फिर मैं आपको bataunga इसका घेर कैसे फोल्ड होगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरीके से मैंने इसमें दोनों तरफ जो है साइड के चाक फोल्ड कर लिए हैं। अगर ये बिल्कुल सीधा होता तो एक परसेंट भी इसमें झोल नहीं आता, हल्का फुल्का तो झोल इसमें आ ही जाता है क्योंकि ए लाइन है, वो भी जो झोल है आपका जब इसको प्रेस करोगे तो सारा झोल निकल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से जब आप चाक फोल्ड कर लेते हो साइड से तो जो नीचे वाला ये पार्ट होता है, अब इसमें क्या होता है कि दोस्तों ये देखिए थोड़ा बड़ा तो ये है ही, अब इसकी आपको हल्की सी कटिंग करनी है। तो कटिंग कैसे करनी है ये देखें, इसको पहले सीधा करें और इसके बाद दोस्तों आपको हल्की सी बिल्कुल सिर्फ एक नाम मात्र की आप कह सकते हो या फिर आधा इंच के करीब आपको इसकी जो कटिंग है इसको हल्का सा राउंड में लेना है इस तरीके से, और इसी तरीके से इधर से। इसको जो राउंड में लिया दोस्तों उसके पीछे कारण ये है कि जब आप अगर इसको आप बिल्कुल सीधा रखोगे तो जब आप इसको फोल्ड करते हो तो इधर से क्या है कॉर्नर सा निकल जाता है। आप हल्का सा इसको हल्का सा राउंड ले लोगे तो आपका कॉर्नर वो नहीं निकलेगा। तो जिस तरह से इधर फोल्ड करा है इसी तरीके से कम से कम मार्जिन लेते हुए आपको इसको इस तरह से फोल्ड करना है और आपको सिलाई लगा लेनी है। तो दोस्तों ये सिलाई लगा के आपको मैं दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स देखें किस तरह से घेर फोल्ड करना है। आपको इसको इस तरीके से उठाना है और सिर्फ आधा इंच का मार्जिन इसके अंदर डालते हुए इसको इस तरह से फोल्ड करें और आपको सिलाई इस जगह से शुरुआत कर लेनी है। आप बिल्कुल ढीले हाथों से, यानी कि कपड़े को खींचना नहीं है, आपको बिल्कुल ऊपर वाला जो कपड़ा है बिल्कुल ढीला रखना है और इस तरीके से इसको फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएं। सिलाई लगाते समय दोस्तों याद रखना है आपको ऊपर वाले कपड़े को बिल्कुल नहीं खींचना। अगर आपने ऊपर वाले कपड़े को खींच दिया तो आपका ये जो कपड़ा बाहर की तरफ निकल जाएगा, झोल पड़ेगा। इस तरीके से जब यहाँ सिलाई ख़त्म करो तो इसको थोड़ा सा इधर ले जाओ और इसको घुमाना है आपको इस तरीके से और फिर आपको लगा लेनी है नीचे किनारे वाली सिलाई।
तो दोस्तों इस तरीके से देखिए इसको मैंने कर लिया है फोल्ड, और जैसे इसको फोल्ड किया है इसके बाद तुरंत मैंने इसको भी फोल्ड कर लिया था। आप इसको देख सकते हो, ये चाक इसके बिल्कुल बराबर है और कहीं पर भी कोई झोल नहीं है। हल्का फुल्का जो झोल होता है तो जब दोस्तों इसकी आप प्रेस करते हो अच्छे तरीके से तो सारा का सारा झोल निकल जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से देखिए चाक मैंने फोल्ड कर लिए हैं। और तो फ्रेंड्स ये थी आज की एक वीडियो। हालांकि वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर हो गई है दोस्तों, पर मेरी मजबूरी है क्योंकि मेरा, मैं बारीकी से ही चीज़ बताता हूँ। मैं अगर बारीकी से चीज़ बताएंगे तो ही आपके समझ में आएगी। तो दोस्तों शॉर्टकट तरीका तो मुझे आते नहीं है, तो वीडियो ज़रूर लंबी हो गई है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा आज का ट्यूटोरियल, जिसमें मैंने आपको दो तरह के घेर फोल्ड करने बताए हैं, एक तो तुरपाई वाला और एक सिलाई वाला। तो मैं आशा करता हूँ कि दोस्तों आपको हमारी आज की वीडियो काफ़ी हद तक समझ भी आ गई होगी और पसंद भी आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.